नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्व इतिहास के सबसे महानतम वैज्ञानिकों में से एक Galileo Galilei की जीवनी और विज्ञान के क्षेत्र में उनके योगदान के बारे में। दोस्तों, Galileo Galilei जिनको father of modern physics, father of modern science, father of observational astronomy कहा जाता है, इनका जन्म एक ऐसे समय पे हुआ जब पूरे यूरोप में चर्च का बहुत ज़्यादा प्रभाव हुआ करता था। चर्च और साइंस के बीच में बहुत बड़े स्केल पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ करते थे। कोई भी साइंटिस्ट अगर अपनी ऑब्जर्वेशन से, अपनी थ्योरीज से या अपने प्रैक्टिकल से चर्च को क्वेश्चन कर देता था या बाइबल में लिखी हुई चीज़ों को रीजन कर देता था तो उसको चर्च की यातनाएं सहनी पड़ती थी, चर्च उसको पनिश करता था। और इसी चीज़ का शिकार गैलीलियो भी हुए। गैलीलियो को भी चर्च की यातनाएं सहनी पड़ी इनकी थ्योरीज की वजह से, और अपनी ज़िंदगी के आखिरी कुछ साल इनको हाउस अरेस्ट में भी बिताने पड़े। इन सब के बावजूद, लिमिटेड संसाधनों और चर्च के विरोध के बावजूद भी गैलीलियो ने जो सिद्धांत लोगों के सामने प्रेजेंट किए वो आने वाले समय में मॉडर्न साइंस के आधारभूत सिद्धांत बने। इवन जो आप न्यूटन की गति के नियम पढ़ते हैं, न्यूटन के ग्रेविटेशन के सिद्धांत जो पढ़ते हैं, उनमें भी गैलीलियो की थ्योरी जो है वो उसका भी आधार बनी कहीं ना कहीं। तो ऐसे वैज्ञानिक थे Galileo Galilei. इनके बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं, इनकी कंट्रीब्यूशन को पढ़ेंगे, इनकी थ्योरीज को भी पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं कौन है Galileo Galilei. Galileo Galilei के बारे में मैंने ये सब बातें आपको बता दी हैं। Father of modern science, father of observational astronomy. Observation यानी कि चीज़ों को ऑब्जर्व करके, चीज़ों को देख के, क्योंकि इन्होंने टेलीस्कोप को इन्वेंट किया था। एक्चुअल में इन्वेंट तो नहीं किया था, उसमें कुछ सुधार किए थे, इंप्रूव वर्जन ऑफ टेलीस्कोप बनाया था। टेलीस्कोप का इन्वेंशन किसने किया 1608 में, वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, लेकिन आप अभी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको अगर पता हो तो। तो इनका जो योगदान है फिजिक्स की फील्ड में, एस्ट्रोनॉमी की फील्ड में, कॉस्मोलॉजी में, मैथमेटिक्स में और फिलोसॉफी में, वो बहुत कमाल का है। इसीलिए इनको father of modern science कहा जाता है। Father of modern science एक बहुत बड़ा दर्जा है ये, आप समझिए इस चीज़ को कि father of modern science इनको किसी नॉर्मल इंसान ने नहीं कहा है। किसने कहा है father of modern science इनको? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, जिनको आप जानते हैं कि वो कितने महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने कहा कि गैलीलियो जो father of modern physics तो हैं ही, लेकिन वो father of modern science हैं, सिर्फ फिजिक्स नहीं, मॉडर्न साइंस के पिता हैं वो। और एक और सदी के महान वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंस ने क्या कहा कि गैलीलियो ने जो अपने जीवन में किया मॉडर्न साइंस के लिए, इतना किसी भी सिंगल पर्सन ने अकेले नहीं किया, इतना उन्होंने किया है। आप न्यूटन को जानते हैं, अल्बर्ट आइंस्टाइन को जानते हैं, कितना बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन है साइंस की फील्ड में। लेकिन स्टीफन हॉकिंस ने क्या कहा कि जितना गैलीलियो ने किया इतना तो किसी ने नहीं किया। इतने महान वैज्ञानिकों ने भी इनके लिए ऐसे शब्द इस्तेमाल किए हैं, तो आप समझिए कि गैलीलियो किस तरीके के व्यक्ति थे।
इनके जो फॉलिंग फ्री फॉल बॉडी के जो नियम हैं वो आधार बने गति के नियमों के लिए, जो न्यूटन के ग्रेविटेशन के जो नियम हैं उसके लिए भी, और जो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है न्यूटन का, जड़त्व का नियम जिसे इनर्शिया का जो लॉ कहते हैं, वो भी इसका आधार बना। कैसे बना वो आगे आपको मैं बताऊंगा। उसके अलावा फंडामेंशन जो मोशन गति के ऊपर इन्होंने नियम दिए थे, पेंडुलम के ऊपर जो इन्होंने स्टडी की थी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट नियम है। यहाँ तक तो सब ठीक था, लेकिन जब इन्होंने कोपरनिकस की थ्योरी को सपोर्ट करना शुरू किया, कोपरनिकस के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, और कोपरनिकस ने क्या कहा था, कोपरनिकस ने एक हीलियोसेंट्रिक मॉडल दिया था। हीलियोसेंट्रिक मॉडल में ये कहा गया कि सन जो है, जो सूरज जो है वो ब्रह्मांड के केंद्र में है और सभी के सभी ग्रह इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, पृथ्वी भी इसके चारों तरफ चक्कर लगाती है, ऐसा कहा था कोपरनिकस ने। और उससे पहले एक धारणा चली आ रही थी, टोलमी और एरिस्टोटल ने जो मॉडल दिया था उसमें ये कहा गया था कि धरती तो केंद्र में है और धरती के चारों तरफ सारे के सारे ग्रह चक्कर लगा रहे हैं और सूरज भी धरती के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। धरती क्या है, स्टेशनरी बॉडी है, ये कहा था टोलमी ने, ऐसा ही मॉडल दिया था एरिस्टोटल ने। उस मॉडल को चर्च भी फॉलो करता आ रहा था और कोपरनिकस के जो सिद्धांत थे उनके ऊपर चर्च ने एक तरीके से बैन लगा रखा था, कह रखा था कि ये सिद्धांत नहीं माने जाएंगे, ये बाइबल के खिलाफ हैं, ये धर्म के खिलाफ हैं, चर्च के खिलाफ हैं। लेकिन इन सिद्धांतों को जब गैलीलियो ने सपोर्ट किया तो इनके ऊपर भी मुकदमा चला और इनको अपनी लाइफ के आखिरी कुछ साल जो हैं उनको हाउस अरेस्ट में बिताने पड़े। ये तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है गैलीलियो का, अब हम डिटेल में बात करेंगे। इन्होंने एक बात कही थी, बहुत ही अच्छी बात कही है, देखिए इन्होंने कहा कि बाइबल जो है वो आपको हेवन जाने का रास्ता बताती है, स्वर्ग में आपको कैसे जाना है ये रास्ता आपको बाइबल बताती है, लेकिन बाइबल आपको ये नहीं बताती कि जो स्वर्ग हैं वो कैसे घूमते हैं, हेवंस कैसे घूमते हैं। हेवंस यानी कि जो बड़ी बॉडी है, जैसे अर्थ है, जुपिटर है, वीनस है, ये जो बड़े प्लैनेट्स हैं इनको हेवनली बॉडी कहा जाता है ना, तो ये कैसे मूव करते हैं ये आपको बाइबल नहीं बता सकती। बाइबल आपको हेवन में कैसे जाना है सिर्फ ये रास्ता बता सकती है। तो ये कहा था Galileo Galilei ने। ठीक, अब इनके बारे में क्या कहा लोगों ने वो मैंने आपको बता दिया है। अब अर्ली लाइफ के ऊपर आते हैं, इनका जो बचपन है वो कैसा रहा, जन्म कहाँ हुआ, ये सब बात करते हैं। तो इटली में इनका जन्म हुआ था, पीसा नामक एक जगह है, ये फ्लोरेसेंस में है, यहाँ पे इनका जन्म हुआ। 15 फरवरी सोलह सौ, पंद्रह सौ चौंसठ को इनका जन्म हुआ और इनके माता-पिता के ये छः बच्चों में से सबसे बड़े थे। और इनके जो पिता हैं वो ल्यूटेनिस्ट है। ल्यूटेनिस्ट एक जैसे गिटार जैसा ही एक वाद्य यंत्र होता है, म्यूजिक, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसको बजाते थे। म्यूजिक कंपोजर थे, म्यूजिकल थ्योरिस्ट थे। और इन्होंने पंद्रह सौ बासठ में शादी की, उसके दो साल बाद इनके बेटे जो Galileo Galilei हैं इनका जन्म होता है।
गैलीलियो शुरुआत में खुद भी ल्यूटेनिस्ट होते हैं, ये भी वो उस वाद्य यंत्र को बजाते हैं। आप ल्यूटेनिस्ट, ल्यूटे, ल्यूट क्या होता है वो आप गूगल कर लीजिएगा, आपको वो यंत्र दिख जाएगा अगर आप नहीं जानते हैं तो। गिटार जैसा ही होता है, बहुत सारी स्ट्रिंग्स होती हैं उसमें, वो बजाते थे। ठीक है, इसके बाद 1574 में इनकी जो फैमिली है वो फ्लोरेसेंस यहाँ पे चली गई, ये पीसा से फ्लोरेसेंस चली गई, पास में ही था यहाँ पे, इसी का पार्ट हुआ करता था। फिर गैलीलियो ने अपनी एजुकेशन स्टार्ट की जो अर्ली एज में, और वो एजुकेशन के बारे में बात करते हैं। 1581 में यूनिवर्सिटी ऑफ पेसा में 16 साल की एज में इन्होंने एडमिशन लिया और इनके जो पिता हैं वो चाहते थे कि मेडिसिन की पढ़ाई करें, ये डॉक्टर बने और अच्छा सेवा में चले जाएं, मतलब डॉक्टरी करें और अच्छा पैसा कमाएं। लेकिन मेडिसिन की पढ़ाई में इन्होंने एडमिशन तो ले लिया, लेकिन उसमें इनका इंटरेस्ट नहीं था और इनको फिजिक्स और मैथमेटिक्स में बड़ा इंटरेस्ट आ रहा था, उसमें बड़ा डेवलप इनको इंटरेस्ट था, तो ये मैथमेटिक्स को ज्वाइन करना चाहते थे। अपने पिता से इन्होंने कई बार बातचीत करी इस बारे में, लेकिन इनके पिता ने इनको बार बार मना कर दिया कि आपको मेडिसिन में अपनी पढ़ाई को पूरा करना है। लेकिन आप जानते हैं कि अगर उस चीज़ में मन नहीं लगेगा तो वो डिग्री पूरी नहीं हो पाएगी और वो डिग्री इनकी पूरी नहीं होती है और ये भी कॉलेज ड्रॉप आउट हो जाते हैं मेडिसिन में। तो उसके बाद ये मैथमेटिकल सब्जेक्ट में अपनी जो अप्रोच है उसको अपनाते हैं, मैथमेटिक्स की तरफ जाते हैं, उसकी तरफ जो इनका रुझान था, खिंचाव था, उसको ये परस्यू करते हैं अपने करियर उसमें। इनके पिता के खिलाफ, अपने पिता के खिलाफ जाके ये सब चीज़ें करते हैं और एक महान वैज्ञानिक के तौर पे उभरते हैं। क्या-क्या होता है चीज़ें देखिए। शुरुआत में क्योंकि छः भाई बहन थे, पिता की एज हो गई थी और भाई बहनों का, बहनों की शादी का भी उस समय इनके ऊपर दबाव था। उस समय भी जो दहेज प्रथा थी सिर्फ भारत में ही नहीं है, वहाँ पे भी थी और काफ़ी दहेज देना पड़ता था। तो इनकी फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा नहीं था, फैमिली के बड़े भाई बहनों में सबसे बड़े थे, तो इनको, इनके ऊपर फैमिली की वो जिम्मेदारी भी थी। तो फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा नहीं होने की वजह से इन्होंने बच्चों को फाइनें प्राइवेट लेसन देने शुरू कर दिया, एक तरह से ट्यूटर बन गए। तो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में ये देने लग गए थे। यहाँ पे फ्लोरेसेंस और सियाना में इन्होंने अर्ली टाइम पे लेसन्स दिए। उसके बाद इन्होंने जो एक तरीके से वेट और बैलेंस के ऊपर एक जो मोशन के ऊपर अध्ययन किया, उसमें एक इन्होंने बुक लिखी थी ला बैलेंसिटो सिटा। ये जो शब्द है ये है एक तरीके से इटालियन शब्द है, इसकी इंग्लिश रूपांतरण क्या होगा, द लिटिल बैलेंस। इसके ऊपर इन्होंने बात करी। अब क्या बात करी वो मैं अभी आपको बताऊंगा। उसके बाद इनको टीचिंग में मिल गया था, जॉब मिल गई थी, जो यूनिवर्सिटी ऑफ पीसा है यहाँ पे इनको पंद्रह सौ नवासी में जॉब मिल गई थी। ठीक ठाक अर्निंग इनकी होने लग गई थी, लेकिन फिर भी कम मिल रहा था, जितना इनको चाहिए था उतना नहीं मिल रहा था। अब इन्होंने इस दौरान क्या चीज़ करी और क्या सिद्धांत दिए मोशन के ऊपर, गति के ऊपर, पेंडुलम के ऊपर इनका रिसर्च कैसे हुआ, उसको लेकर एक कहानी है। और वो कहानी ये कहती है कि इनके जो एक स्टूडेंट थे विवियानी, विवियानी क्लेम करते हैं कि जो पेंडुलम का कॉन्सेप्ट गैलीलियो ने दिया उसके पीछे की एक कहानी है। और वो कहानी इस तरह से कहते हैं विवियानी कि एक बार गैलीलियो चर्च में गए चर्च में गए और चर्च में जाके इन्होंने देखा कि वहाँ पे एक झूमर था, एक झूमर था और वो झूमर ऐसे ऑसिलेट कर रहा था, दोलन कर रहा था, ठीक है। तो एक बार जब थोड़ी हवा चल रही थी तो ये छोटे ऑसिलेशन कर रहा था, छोटे ऑसिलेशंस कर रहा था, यहाँ से यहाँ तक जा रहा था, तो कुछ समय लग रहा था इसमें। लेकिन बाद में जब हवा चलने लग गई तो लंबे दोलन करने लग गया, लंबे दोलन करने लग गया। तो उस स्थिति में क्या होना चाहिए था कि लंबे दोलन करने के समय टाइम पे ज़्यादा टाइम लगना चाहिए था। बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप चीज़ों को थोड़ा ढंग से समझिएगा कि ये एक चीज़ लटकी हुई है, एक सॉरी ये है पेंडुलम है, इसको झूमर मानिए, इसको बॉब ऑब्जेक्ट कहते हैं, ये कोई भी ऑब्जेक्ट है। इसको इन्होंने देखा कि भाई शुरुआत में ये यहाँ से यहाँ तक मूव कर रहा है तो इसमें एक टाइम लग रहा है, मान लो दस सेकंड लग रहे हैं, लेकिन तेज़ हवा चलने लग गई तो ये इतना बड़ा एक तरीके से वो करने लग गया, दोलन करने लग गया, तो यहाँ दस सेकंड से ज़्यादा समय लगना चाहिए। शुरुआत में पहले अरिस्टोटल के कुछ सिद्धांत थे, वो ये कहते थे कि अलग-अलग समय लगता है, बराबर समय नहीं लगता। लेकिन इन्होंने पाया, उस समय घड़ी तो नहीं थी, लेकिन अपनी नब्ज को पकड़ के इन्होंने देखा कि इसमें और इसमें टाइम बराबर लग रहा है, बराबर समय लग रहा है कि चाहे लंबा एक तरीके से इसको रोट ऑसिलेशन करना हो चाहे छोटा करना हो, दोनों में बराबर समय लग रहा है। इसका मतलब स्पीड बढ़ रही होगी, स्पीड बढ़ रही है लेकिन समय बराबर रह रहा है, समय बराबर रह रहा है। तो इस चीज़ को इन्होंने ऑब्जर्व किया और ये इन्होंने इस झूमर को देख के किया। ये कहानी है इसके पीछे की। कुछ लोग कहते हैं कि ये कहानी नहीं है, इन्होंने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के आधार पे ये पेंडुलम का कॉन्सेप्ट दिया था। लेकिन उसके बाद पेंडुलम के एक्सपेरिमेंट किए इन्होंने जाके, अपने घर पे जाके पेंडुलम बनाया बाकायदा। पहले एक रस्सी ली, उसके ऊपर लोहे की बॉल को बांध के पेंडुलम बनाया और पेंडुलम को इन्होंने मूवमेंट देखे उसके। उसके बाद वहाँ पे इन्होंने एक दूसरी बॉल बांधी दूसरे मटेरियल की और उसको भी देखा। तो उन्होंने ये एक चीज़ पाई कि हर हाल में जो ऑसिलेशन में लगा हुआ समय है एक ही रस्सी पे बंधा हुआ है, अगर रस्सी की लेंथ सेम है तो चाहे कोई भी इसके ऊपर ऑब्जेक्ट बांध दो, उसका ऑसिलेशन सेम रहेगा, उस ऑसिलेशन समय सेम रहेगा, चाहे वो छोटे ऑसिलेशन ले चाहे बड़े ऑसिलेशन ले। और उसके बाद अगर रस्सी की लंबाई को कम ज़्यादा कर दिया जाए तो वो टाइम चेंज हो जाता है, उसके अलावा नहीं है। मटेरियल पे फ़र्क नहीं पड़ता, वेट कितना है इस पे फ़र्क नहीं पड़ता। तो उसके आधार पे इन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट दिए और इन्होंने दो अपने डायलॉग्स लिखे। एक बुक लिखी इन्होंने the chief to two chief word system, और एक लिखा dialogues concerning two new sciences. और इसमें इन्होंने कुछ सिद्धांत दिए और वो सिद्धांत क्या कहते हैं, pendulum nearly return to their release height. जहाँ से पेंडुलम को आप यहाँ से इसको छोड़ोगे तो यहाँ पे वापस आएगा, लगभग यहाँ पे आएगा, पूरा एकदम एग्जैक्ट नहीं आएगा, धीरे धीरे करके कम हो जाएगा जब तक आप इस पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाते हैं, फ्री फॉल है तब। इसके बाद all pendulum eventually come to the rest with the lighter one coming to the rest faster. सारे के सारे पेंडुलम हैं वो एक समय के बाद क्या है, अपनी स्थिति पे वापस लौट जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ये हमेशा अनंत काल तक घूमते ही रहेंगे। एक टाइम तो आएगा ना कि ये यहाँ पे स्टेशनरी कंडीशन में आ जाएंगे, जब इन पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है। हवा चल रही है तो अलग बात है, लेकिन वैक्यूम के अंदर तो एक स्थिति जब आएगी कि ये रुक जाएगा, ठीक है, रुक जाएगा। उसके बाद क्या होगा, ये कहा पेंडुलम ने। हालांकि न्यूटन की गति का पहला नियम क्या कहता है, जब तक उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा जाए तब तक वो क्या रहेगा, गति क्या रहेगी उसकी, या तो मतलब गति में है तो गति में रहेगा, रुक, अगर स्टेशनरी कंडीशन में है तो स्टेशनरी में रहेगा। लेकिन अगर कोई फोर्स लगेगा ही नहीं, वैक्यूम में रहेगा तो क्या रहेगा, अगर वो दोलन करता रहेगा, लेकिन हवा में है तो वो घर्षण से रुक जाएगा। फिर the period of independent the bob weight, independent to of the bob's weight. Bob क्या है, ये ये जो ऑब्जेक्ट है इसके वेट के ऊपर कुछ भी डिपेंड नहीं करता पीरियड, टाइम उतना ही लगेगा, चाहे यहाँ पे पाँच किलो की बॉल रखो चाहे आप दस ग्राम की बॉल रखो, उतना ही टाइम समय लगेगा इसके ऑसिलेशन में, पीरियड इस पर डिपेंड नहीं करता। एम्पलीट्यूड के ऊपर भी डिपेंड नहीं करता, कितनी हाइट पे है इस पर भी डिपेंड नहीं करता। और जो डिपेंड किस पे करता है, डायरेक्टली लेंथ पे, इस धागे की, इस रस्सी की लंबाई कितनी है उसके ऊपर जरूर टाइम का असर पड़ता है, इसके अलावा किसी चीज़ का असर नहीं पड़ता। ये पेंडुलम की इन्होंने थ्योरी दी और बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी थी ये। आने वाले समय में आधुनिक विज्ञान में इस थ्योरी का बहुत इंपॉर्टेंस है। आप जानते हैं पेंडुलम आपने सभी ने पढ़ा होगा, अगर आपके पास साइंस थी तो आपने मैकेनिक्स में ज़्यादा पढ़ा होगा, वरना आपने टेंथ तक तो पढ़ा ही है। The law of falling bodies, अब ये एक और सिद्धांत इन्होंने दिया और बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत था ये। देखिए इन्होंने अपनी बॉडी डी मोटू, ड्यू मोटू जो बुक है ऑन मोशन, इसके अंदर एरिस्टोटल के जो व्यू हैं उनको खारिज कर दिया। अब एरिस्टोटल का क्या लॉ था और इनका क्या लॉ था गैलीलियो का, इसको समझते हैं। देखिए ये गैलीलियो की ये जो इमेज है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए वहाँ पे जो पीसा की जो मीनार है, झुकी हुई मीनार जो सेवन वंडर्स में आती थी कभी-कभी, यहाँ पे गैलीलियो गए और इनके हिसाब से इन्होंने दो ऑब्जेक्ट्स, एक हैवी ऑब्जेक्ट और एक हल्के ऑब्जेक्ट को ऊपर से नीचे गिराया, और गिराया तो इन्होंने पाया कि दोनों बॉडी जो हैं वो एक साथ ज़मीन पे जाके टकराती हैं, हल्की बॉडी भी और हल्का ऑब्जेक्ट भी और लाइट ऑब्जेक्ट भी, दोनों हल्का और भारी दोनों ऑब्जेक्ट्स एक साथ ज़मीन पे टकराते हैं। लेकिन इससे पहले एरिस्टोटल का एक व्यू था, ओल्ड आइडिया था, उसमें यह कहा गया था कि जो भारी चीज़ है वो ज़मीन की तरफ जल्दी आती है, जब जल्दी आती है। मान लीजिए आप एक पाँच किलो का ऑब्जेक्ट और एक, एक किलो का ऑब्जेक्ट ज़मीन पे गिराएंगे तो पाँच किलो वाला जल्दी आएगा, ऐसा अरिस्टोटल का मानना था। और देखिए अरिस्टोटल का जन्म कब हुआ था, वो फोर्थ सेंचुरी बीसी में रहते थे और ये सिक्सटीन सेंचुरी का समय आ गया है। लेकिन एरिस्टोटल के इस व्यू को चैलेंज करने वाला कोई नहीं था और यहाँ पे गैलीलियो ने इस सिद्धांत को चैलेंज किया और उन्होंने कहा कि वजन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दोनों के दोनों जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो ज़मीन पे समान समय में आएंगे, एक एग्जैक्टली सेम टाइम पे जाके ज़मीन को हिट करेंगे। ये गैलीलियो का सिद्धांत था। इसको भी लोगों ने एक तरीके से देखा कि एरिस्टोटल को कोई कैसे खारिज कर सकता है। देखिए एरिस्टोटल का जो ओहदा था ना वो बहुत ज़बरदस्त था।
अरिस्टोटल के बारे में क्या कहा जाता है? The greatest of those who know, दुनिया में जानने वालों में सबसे महान व्यक्ति इसको माना जाता है। अरिस्टोटल के बारे में मैंने biography कंप्लीट कर रखी है। बहुत महान हस्ती थे वो, बहुत ग्रेट फिलोसोफर थे, फादर ऑफ बायोलॉजी हैं, फादर ऑफ फिलोसॉफी हैं, फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो कहीं गलत नहीं हो सकते, लेकिन लोग उनको गलत मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि अरिस्टोटल की थ्योरी को गलत कैसे बोल दिया। तो इनका जो वर्क था, जब इन्होंने अरिस्टोटल के आइडियाज़ को क्रिटिसाइज़ किया तो लोग इनको एरोगेंट समझने लग गए, इनको एरोगेंट समझने लग गए और इन, इनको आइसोलेट कर दिया। इनके जो सहपाठी थे, इनके जो कलीग्स थे, वो भी सोचने लगे कि ये तो पागल हो चुका है, अरिस्टोटल को ये खारिज कर रहा है, अरिस्टोटल जैसे महान व्यक्ति के आइडियाज़ को ये चैलेंज कर रहा है, तो इस इनको दूर कर दिया। लेकिन ये जो थ्योरी है आगे चल के सही साबित हुई। हाँ, और इनका जो इस वजह से जिस तरीके के सिद्धांत ये दे रहे थे, उस वजह से जो पीसा की यूनिवर्सिटी में इनको जॉब मिली हुई थी उसको भी रिन्यू नहीं किया गया। उनको भी कहा कि नहीं नहीं हम आपको नहीं रखेंगे, ज़रूरी नहीं है हमको, तो रिन्यू नहीं किया गया। और ये जो सिद्धांत दिया फ्री फॉल बॉडी का, लॉ ऑफ पैराबोलिक फॉल का जो सिद्धांत भी इन्होंने दिया, इन्होंने क्या कहा कि सरफेस पे दोनों बॉडी सेम आके टाइम पे टकराएंगी, और क्यों टकराएंगी वो टकराने के कारण भी बताए कि देखिए वजन ऊपर से नीचे की तरफ जब आती है कोई भी बॉडी तो उस पर एक फोर्स लगता है। अब ग्रेविटेशन का जो सिद्धांत है वो सेव जब न्यूटन पे पड़ा वो तो ठीक है, वो आप जानते हैं कि उन्होंने दिया, उसका नाम, उनका नाम आता है। लेकिन इन्होंने भी एक बात कही थी, ग्रेविटेशन के नियम नहीं दिए थे, ग्रेविटेशन फोर्स का नाम शब्द नहीं किया था इस्तेमाल, लेकिन इन्होंने कहा कि एक फोर्स लगता है, वो फोर्स लगता है ग्रेविटी के जैसा, और वो डाउनवर्ड लगता है, और वो कांस्टेंट फोर्स है, सब पे इक्वल लगता है और किसी बॉडी पे ज़्यादा या कम नहीं लगता। ऐसा नहीं है कि भारी पे ज़्यादा लगेगा, कम पे, हल्की पे कम लगेगा, ठीक है। और इन्होंने कहा कि जो कांस्टेंट फोर्स लगता है उससे ये नहीं होता कि स्पीड बढ़ जाएगी, स्पीड है वो कांस्टेंट स्पीड पे, स्पीड, स्पीड से मैटर नहीं करता, वो करता है कि कांस्टेंट एसेलरेशन लगता है। देखिए आप जी की बात करते हैं ना, जी, जी कितना होता है 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये क्या है? ये ग्रेविटेशनल एसेलरेशन है। कोई भी वस्तु अगर ज़मीन की तरफ गिरती है तो उसके ऊपर ये जी लगता है, एसेलरेशन लगता है कि हर सेकंड उसकी स्पीड जो है वो नौ पॉइंट आठ one eight one metre per second square से बढ़ जाएगी, हर सेकंड बढ़ती जाएगी। यही तो है एसेलरेशन का सिद्धांत, जो ग्रेविटेशनल एसेलरेशन इसी तरह से लगता है। तो एसेलरेशन होगा लेकिन फोर्स स्पीड पे नहीं, एसेलरेशन की वजह से वो चीज़ें नीचे गिरेगी। और कांस्टेंट एसेलरेशन जब लगेगा तो एक साथ ही गिरेगी ज़मीन पे, और तो कोई अलग से फोर्स है नहीं, सिर्फ वही है जो एसेलरेट करता है और साथ ही गिरती है। तो आप अगर चाहे कॉटन की बोरी डाल दें छत से, और चाहे आप एक लोहे का बड़ा कोई ऑब्जेक्ट डाल दें, दोनों ज़मीन पे एक साथ ही गिरेंगे, दोनों में अलग-अलग समय नहीं आएगा, इसीलिए जो है स्पीड इनकी इक्वल होगी। हाँ, अब ये है कि इन्होंने इस पे ये भी किए थे कि एक तो सीधा ज़मीन पे गिराए, एक इन्होंने ये भी किया कि इंक्लाइनली अगर किसी चीज़ को गिराया जाए तो दोनों को ही इन्होंने वो करके देखा था कि इंक्लाइन पे यहाँ पे कोई बॉल को गिरा के देखा तो उसमें हर सेकंड उसकी स्पीड कितनी बढ़ रही है। उतना एग्जैक्टली जी की वैल्यू ये नहीं निकाल पाए और उतना ढंग से नहीं कर पाए क्योंकि संसाधनों की बहुत उस समय बहुत अभाव था, लेकिन उसके आधार पे भी इन्होंने अपने मैथमेटिकल कैलकुलेशंस करी थी। इस सिद्धांत को आप सेपरेटली पढ़ना चाहेंगे तो मैं इसको अलग से भी बता सकता हूँ किसी टाइम। अब यहाँ पे जब आप जानते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ ये जो पहला कॉन्टैक्ट था पीसा की यूनिवर्सिटी में, ये तो इनका खत्म हो गया था अठारह सौ, पंद्रह सौ बानवे में, इनको दोबारा से अपॉइंट नहीं किया। लेकिन उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ पाडुआ, यहाँ पे इनको पंद्रह सौ बानवे में इनको अपॉइंट किया गया। मैथमेटिक, मैथमेटिकल सब्जेक्ट में यहाँ पे इनको प्रोफेसर की नियुक्ति मिली। पंद्रह सौ बानवे से लेकर सोलह सौ दस तक ये यहीं पे रहे। यहाँ पे इनको अच्छी सैलरी मिलती थी पहले के कंपैरिजन में। और इसी दौरान ये एक महिला से मिले जिनका नाम है मारिना गाम्बा। मारिना गाम्बा से इन्होंने शादी तो नहीं की, लेकिन इनके साथ इनके संबंध थे, इनके रोमांटिक रिलेशन थे, जिसकी वजह से इनके दो बेटियां हुई और एक बेटा हुआ। अब यही इनकी फैमिली है, लेकिन फैमिली के मामले में जो Galileo Galilei थे वो एक फेल पिता थे, एक फेल हस्बैंड तो बने ही नहीं, लेकिन फेल थे कुछ हद तक आप देखें तो। कैसे बेटियों की शादी का खर्चा ये निकाल नहीं सकते थे, इसीलिए बेटियों को इन्होंने नन बना दिया। जो चर्च है उसमें उनको सौंप दिया कि आप चर्च की सेवा करो, क्योंकि इनको पता था दो चीज़ें थी। एक तो ये जानते थे कि क्योंकि ये जो बेटियां हैं और बेटा है इसको समाज एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये समाज इनको नाजायज़ के तौर पे देखता था, क्योंकि ये शादी के बाद बच्चे हुए नहीं थे, ये बिना शादी के हुए बच्चे थे। तो ये जानते थे कि बेटियों की शादी होना मुश्किल होगा, अगर होगी भी तो मुझे बहुत ज़्यादा दहेज देना पड़ेगा, इसीलिए इन्होंने क्या किया, बेटियों को नन के रूप में भेज दिया कि आप चर्च की सेवा करो, चर्च में ही रहो, वहाँ पे ही अपना जीवन यापन करो। वो तरीका रहा। और एक बेटी ने इनके अंतिम समय पे इनके साथ रही, कुछ समय के लिए इनकी सेवा भी करी, लेकिन उनके लिए इन्होंने फैमिली के लिए कुछ ज़्यादा कुछ किया नहीं, ये चीज़ है। उसके बाद इनकी जो थ्योरी आती है टेलीस्कोपिक डिस्कवरी की वजह से गैलीलियो ने क्या कुछ ऑब्जर्व किया एस्ट्रोनॉमिकली, एस्ट्रोनॉमी में इनका क्या कंट्रीब्यूशन है उसके ऊपर आ जाते हैं। देखिए 1608 में हॉलैंड के एक वैज्ञानिक हैंस लिपर्सी, वैज्ञानिक तो नहीं थे ये, ये बेसिकली एक आई ग्लास मेकर थे। इन्होंने एक डच थे, डच मतलब हॉलैंड नीदरलैंड एक ही बात है, यहाँ इन्होंने एक टेलीस्कोप बनाया और इन्होंने सबसे पहले वो व्यक्ति थे जिन्होंने अप्लाई किया था पेटेंट के लिए कि मैंने टेलीस्कोप बना लिया। ये एक दूर तक की चीज़ों को देखने वाला ऑब्जेक्ट है, एक ऐसी चीज़ है, इसको स्पाई ग्लास कहा जाए। स्पाई ग्लास यानी जो स्पाई कर सकता है, जो दूसरों दूर तक देख सकता है। अब 1609 को कुछ साल, अगले ही साल कुछ समय बाद जुलाई में ही गैलीलियो को पता चला कि एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट का भी आविष्कार हो चुका है हॉलैंड में, और उसके बाद इनके पास इसका डिज़ाइन कहीं ना कहीं से पहुंच गया और उस डिज़ाइन के आधार पे इन्होंने अपना खुद का टेलीस्कोप बनाया और बहुत बेहतर तरीके से उसको बनाया, उसको इम्प्रूव किया। ये जो किया था, ये जो हैंस लिपर्से थे, ये उतने इंटेलिजेंट तो नहीं थे जितने गैलीलियो थे। गैलीलियो और न्यूटन के बारे में देखो आप चीज़ें कही जाती हैं कि उनके आसपास उनके समय में जो लोग वैज्ञानिक और जो भी शोधकर्ता होते थे वो उनके पास जाते थे, गैलीलियो के पास जाते थे कि पता था कि वो ब्रिलियंट व्यक्ति है तो वो ज़्यादा बेहतर कर पाएगा, इस आविष्कार में अच्छा काम कर पाएगा। ऐसा ही न्यूटन के साथ होता था। तो इस चीज़ को, इस टेलीस्कोप को और बेहतर तरीके से उन्होंने मैन्युफैक्चर किया इन, और एक जो जो टेलीस्कोप था उसका अच्छा वर्जन इन्होंने निकाला उस और अपना नया टेलीस्कोप बनाया। कई बार टेलीस्कोप का जो फादर है, टेलीस्कोप का जो इन्वेंटर है, उसको गैलीलियो को भी नाम दे दिया जाता है, लेकिन मेनली हैंस लिपरसे थे, यही थे। तो अगस्त में इन्होंने अपना खुद का जो टेलीस्कोप बना दिया था, क्योंकि इनके पास पैसे की कमी थी, तो उस समय के जो मर्चेंट्स थे, जो नेवी थी, जो क्या बोलते हैं, सेना थी, उनको उन्होंने अपना टेलीस्कोप बेचा। टेलीस्कोप इसलिए बेचा क्योंकि टेलीस्कोप से वो दूर तक की चीज़ें देख सकते थे, उनको फ़ायदा होता था। जो मर्चेंट थे वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते थे कि दूर तक जाना होता था समुद्री रास्ते, तो उससे फ़ायदा उठाते थे। और दूसरी तरफ ये जो सेना थी वो उसका इस्तेमाल आप जानते हैं कि स्पाई में करती थी कि अपनी शत्रु सेना को दूर दूर तक देख देख पाएँ, तो इसलिए करते थे। वेनिस में इन्होंने अपनी ये जो है व्यापार किया एक तरीके से, अपने ये जो टेलीस्कोप है इसको बेचा, इनसे इनको कुछ पैसा भी मिला। उसके बाद इस टेलीस्कोप का इस्तेमाल इन्होंने किस फील्ड में किया? एस्ट्रोनॉमी की फील्ड में किया। 1609 में ही इन्होंने ये डिसीजन लिया कि अब वो टेलीस्कोप का और बेहतर वर्जन बनाएंगे और 20 मैग्नीफाइड, इसको अप टू 20 टाइम्स इनको मैग्नीफाई किया और बेहतर किया, और दूर तक के ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए इन्होंने इसका इस्तेमाल किया कि इनको हेवनली बॉडीज़ को देखना था, बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट्स को, बड़े-बड़े ग्रहों को देखना था ज़मीन से, तो उसके लिए इन्होंने टेलीस्कोप का इस्तेमाल किया। अब ये टेलीस्कोप कोपरनिकस के टाइम नहीं था, तो वो जो थ्योरी दी थी उसमें उन्होंने नेक्ड आइज से, खुली आंखों से ही इन सितारों को, इन ऑब्जेक्ट्स को देखा था, लेकिन इनके पास थोड़ी सी सुविधा बेहतर थी और ये इन ऑब्जर्व इनको अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते थे, इसीलिए इनको father of Observational astronomy कहा जाता है। साथ ही साथ इनके पास भी मैथमेटिकल पैटर्न्स थे और मैथमेटिक्स की बहुत अच्छे थे ये मैथ्स में, तो उसका भी इन्होंने साथ में इस्तेमाल किया और साथ में अपनी गणनाएँ दी। अब इन्होंने क्या-क्या किया टेलीस्कोप में, अब कोपरनिकस के वाले सिद्धांत पे तो आएंगे बाद में, लेकिन अब शुरुआत में इन्होंने सिद्धांत दिया कि देखिए जो चंद्रमा है उसको इन्होंने देखा और उनको कहा कि चंद्रमा की जो सरफेस है, लूनर सरफेस जो है वो स्मूथ नहीं है। पहले ऐसा माना जाता था कि चंद्रमा जो है वो एकदम प्लेन है, उसकी सरफेस एकदम प्लेन है, स्मूथ है, लेकिन इन्होंने कहा कि चंद्रमा की सरफेस स्मूथ नहीं है, वो रफ है, बहुत अनइवन है। इसको भी लोग नहीं मानते थे, लेकिन बाद में तो मानना पड़ा। उसके बाद इन्होंने जनवरी 1610 में जो जुपिटर ग्रह है उसके चारों तरफ चार चंद्रमाओं को ढूंढा, चार उपग्रहों को देखा। मून्स यानी कि उपग्रह, किसी भी ग्रह के चारों तरफ लगाने, चक्कर लगाने वाले जो ग्रह होते हैं उनको मून्स कह देते हैं, कई बार उपग्रह होते हैं वो। तो ये जो सैटेलाइट्स हैं इनको इस, इन्होंने ढूंढा, उनके ऊपर इन्होंने अपनी बुक जो है आगे आने वाली उसमें भी लिखा। और इन जो आसपास के जो, जो जुपिटर के मून्स थे इनको इन्होंने कह दिया कि ये मेडिसिन स्टार्स हैं।
अब मेडिसिन स्टार्स क्यों कहा इनको? एक फैमिली हुआ करती थी कोस्मो डी मेडिसी, ये फैमिली मेडिसी फैमिली के ही मेंबर थे कोस्मो डी सेकंड डी। ये जो है बहुत ही पावरफुल डूक हुआ करते थे टस्कनी के, और इनसे इनको फेवर चाहिए था। अब फेवर चाहिए था क्योंकि इनकी उस समय आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी और इनको इनसे कुछ फेवर चाहिए थे, पावरफुल फ्रेंड्स चाहिए थे, तो इन्होंने इन्हीं के नाम पे इनको खुश करने के लिए मेडिसिन स्टार इसका नाम रख दिया। तो इनसे इनको फ़ायदा भी मिला। फ़ायदा क्या मिला? कोस्मियो कोसिमो सेकंड जो है इन्होंने इनको मैथमेटिशियन जो है अपॉइंट कर दिया फिलो मेडिसी फैमिली के साथ, इनके साथ रिलेशन बन गए, एक पावरफुल फैमिली के साथ ये जुड़ गए। और इन्होंने कहा कि आप अपनी थ्योरीज को छापिए, मज़े से छापिए, कोई दिक्कत नहीं है, जो भी अपोज करेगा उसको मैं देख लूँगा। लेकिन ऐसा नहीं है, इतने पावरफुल तो ये मेडिसी फैमिली भी नहीं थी जितना कि चर्च था। चर्च के सामने जब आएगा कॉन्फ्लिक्ट तब इनकी बैंड बजने वाली है। इन्होंने अपनी इन सभी थ्योरीज को एस्ट्रोनॉमी में जो भी इन्होंने सिद्धांत दिए उनको अपनी बुक में लिखा, Sidereus Nuncius the starry messenger, इस बुक में इन्होंने अपनी सारी डिस्कवरीज को लिखा है और इसी की वजह से ये सेलिब्रिटी बन गए। और फिर सब गैलीलियो को जानने लगे कि गैलीलियो हर फील्ड में इतना अच्छा काम कर रहे हैं, तो सब इनको एक तरह से रेस्पेक्ट की नज़र से देखने लग गए। और गैलीलियो को के बहुत सारे जो हैं पुपिल्स भी बन गए, बहुत सारे जो हैं इनके चेले चपाटे बन गए, इनसे पढ़ने आते थे, किसी भी चीज़ में वो फंसते थे तो इनसे मिलने आते थे, इनके सिद्धांतों को जानना चाहते थे। तो ये बुक लिखी इन्होंने और चांद की जो तस्वीरें हैं, जो भी तस्वीरें इन्होंने देखी थी, जो भी ऑब्जर्वेशन से कहा, तो उनको ड्रॉ भी किया अपनी बुक जो है साइडरस ये स्टारी मैसेंजर में, पूरी किताब को के अंदर ये सब चीज़ें इनकी दिखती हैं, जो कि बहुत ही काफ़ी एक्यूरेट थी उस समय के हिसाब से। फिर इनका जो सपोर्ट है कोपरनिकसिज्म के पास, ये इनकी लाइफ में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट बना। टर्निंग पॉइंट इसलिए बना, इनको लगता था कि देखिए इससे पहले इनके चर्च के साथ रिलेशन ठीक थे, कोई दिक्कत नहीं थी चर्च के साथ रिलेशंस में, और इनको लगता था कि कोपरनिकस के जो सिद्धांत हैं उनके ऊपर मैं अगर कोई डिबेट कंडक्ट करूंगा तो चर्च मुझे कुछ ज़्यादा कुछ नहीं कहेगा, मैं माफ़ी मांग लूँगा या फिर देखेंगे, चर्च को ज़्यादा दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। अब कोपरनिकस का जो सिद्धांत था वो काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल था। हीलियोसेंट्रिक मॉडल जो था उसके ऊपर अब बात ही कर लेते हैं, पहले इस मॉडल को ही देख लीजिए। पहले क्या कहा जाता था, एरिस्टोटल और टोलमी, ये जो पुराने फिलोसोफर्स थे, पुराने जो टोलमी तो एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्ट्रोनॉमर थे और मैथमेटिशियन थे, जियोग्राफर भी थे, इनकी biography मैंने कवर करा दी है। देखिए इन तीनों की biography मैंने कवर करा दी है, जो इधर नाम है आपको गैलीलियो चल ही रहा है। तो एक तरफ थे कोपरनिक, एरिस्टोटल और टोलमी, और दूसरी तरफ आते हैं कोपरनिकस और गैलीलियो, और आगे चल के जो है एक और बड़े फिलोसोफर हुए, एस्ट्रोनॉमर हुए, क्या नाम है उनका, केपलर।
वो भी आगे चल के गैलीलियो के मॉडल में और इम्प्रूवमेंट करेंगे। तो एरिस्टोटल और टोलमी क्या कहते थे कि अर्थ जो है वो तो सेंटर ऑफ यूनिवर्स है और इसके चारों तरफ सभी के सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं और सन भी इसके चारों तरफ चक्कर लगाता है। ये सिद्धांत जो है ये दिया गया। इस सिद्धांत को आगे चल के 15वीं शताब्दी में कोपरनिकस ने गलत साबित किया और उन्होंने कहा कि सूरज जो है वो सेंटर ऑफ यूनिवर्स है और सारे के सारे ग्रह इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, धरती भी इसके चारों तरफ चक्कर लगाती है और धरती के चारों तरफ चांद चक्कर लगाता है, ये कह दिया। स्टार्स जो हैं वो फिक्स हैं। ये कोपरनिकसनिज्म का जो सिद्धांत है इसको कहा जाता है हीलियोसेंट्रिक मॉडल और इधर वाले को कहा जाता है जियोसेंट्रिक मॉडल। अब इस हीलियोसेंट्रिक मॉडल को गैलीलियो ने भी सपोर्ट किया और जब उन्होंने अध्ययन किया अपनी ऑब्जर्वेशंस में पाया कि जो कोपरनिकस कहा करते थे वो सही निकला। कोपरनिकस तो इनके जन्म से 20 साल पहले मर चुके थे, इनसे एक सदी पहले के वैज्ञानिक थे वो। तो उन्होंने इस थ्योरी के ऊपर डिबेट कर, कर, कोशिश करी और अपने एक स्टूडेंट बेनेडिटो कैस्टेली को एक लेटर लिखा और उसमें कहा कि ये जो थियोलॉजिस्ट हैं, जो भी चर्च के लोग हैं, ये कोपरनिकस को इतना क्रिटिसाइज़ क्यों करते हैं? कोपरनिकस तो ठीक कह रहे थे और ये जो चीज़ कर रहे हैं, ऑब्जेक्श-, ऑब्जेक्शन कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है। और ये जो लेटर इन्होंने लिखे, ये लेटर हो गए लीक, लेटर लीक हो गए और चर्च के पास ये चले गए। चर्च को पता चल गया, जो भी विरोधी थे गैलीलियो के उस समय के, उन्होंने ये जो है चर्च तक ये लेटर पहुंचा दिए। जब चर्च को ये लेटर मिले तो पोल, उस समय पोप जो हुआ करते थे वो पोल फाइव थे, इन्होंने गैलीलियो को समन किया रोम में और कहा कि आप आइए और बताइए कि क्या दिक्कत है आपके साथ, आप कोपरनिकस के सिद्धांतों को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं। आप कभी भी कोपरनिकस के सिद्धांतों को पब्लिकली नहीं करेंगे सपोर्ट, क्योंकि हमने कोपरनिकस के सिद्धांतों पे लगा रखा है बैन, ऐसा कहा पोप ने। और यहाँ पे गैलीलियो उस चीज़ पे एग्री भी कर गए क्योंकि उनके पास कोई चॉइस नहीं थी, वरना उनको पता है कि पोप का जो अगर गुस्सा उनको झेलना पड़ा तो उनको बहुत ज़्यादा हार्श पनिशमेंट भी मिल सकता है। लेकिन उसके बाद 1632 में गैलीलियो ने एक और कोशिश करी और कोशिश में तो थोड़ा सा उन्होंने मैनिपुलेट करने की कोशिश की कि मैं अपनी थ्योरी को भी रिप्रेजेंट कर दूं, कोपरनिकस को आइडियाज़ के ऊपर डिबेट भी कंडक्ट कर लूं और कहीं ना कहीं पोप भी गुस्सा ना हो, चर्च भी गुस्सा ना हो। एक डायलॉग लिखा, dialogue concerning the two chief world system. इस डायलॉग में इन्होंने आर्ग्यूमेंट्स रखे दोनों तरफ के कि हीलियोसेंट्रिज्म में ये क्या दिक्कत है, जियोसेंट्रिज्म और जो इसको सपोर्ट करने वाले हैं वो कैसे हैं, अपोज करने वाले कैसे हैं, और जो व्यक्ति जियोसेंट्रिज्म को सपोर्ट करता था वो सिंप्लियस नाम दे दिया गया, उसको सिंप्लियस नाम दिया गया, उसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जैसे कि वो चर्च है। चर्च इस चीज़ से नाराज़ हो गया, चर्च ने इसको थोड़ा दूसरे तरीके से ले लिया और गैलीलियो ने ये सोचा नहीं था कि चर्च इस डिबेट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएंगे।
और उन्होंने तो ये आर्ग्यूमेंट कंडक्ट कराने की कोशिश की थी और वो आर्ग्यूमेंट जो है उनके ऊपर भारी पड़ गया। अब चलता है गैलीलियो पे ट्रायल। गैलीलियो को फिर से समन किया गया 1633 में रोमन कैथोलिक चर्च में, वहाँ पे इनको बुलाया गया और कहा गया कि ये क्या है, आपको जब मना किया था कि कोपरनिकस के सिद्धांतों को आप पब्लिकली सपोर्ट नहीं करेंगे, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करेंगे उसके ऊपर, तो आपने कैसे की? तो शुरुआत में तो गैलीलियो ने मना कर दिया कि मैं हीलियोसेंट्रिज्म को नहीं एडवोकेट कर रहा हूँ, मैं तो इसके ऊपर एक डिबेट कंडक्ट करवा रहा हूँ। लेकिन बाद में कहा कि ठीक है, मेरे से गलती हो गई, मैंने अनइंटेंशनली कर दिया और मैंने चर्च को, मतलब मेरा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था कि मैं चर्च के नियमों के खिलाफ जाऊँ। लेकिन उसके बाद भी इनकी बातों को नहीं सुना गया, इनको, इनके ऊपर चर्च नाराज़ था, तो चर्च ने और इसको, इनको धर्म विरोधी होने का टैग लगा दिया। इनको एक तरीके से पहले तो लाइफ टाइम का इनको वो मिला था कि आपको आजीवन कारावास होगा, लेकिन फिर उसको बदल दिया गया और इनको कहा गया कि अब आपको हाउस अरेस्ट में रखा जाएगा, क्योंकि उम्र भी इनकी हो चुकी थी, अड़सठ साल के खुद हो चुके थे गैलीलियो, तो इनको कहा गया कि अब आप हाउस अरेस्ट में रहेंगे अपने बाकी समय में और कोपरनिकस वाले आइडिया पर तो बिल्कुल बातचीत करेंगे ही नहीं। और इनको बाद में ये हाउस अरेस्ट में रहे तो इन्होंने अपने जो अर्लियर जो मोशन के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट किए थे उनके ऊपर अपनी और डिबेट्स और किताबें लिखी, वो वर्क अवेलेबल है, जो फाइनल जो ग्रेट इनका साइंटिफिक वर्क है उसको इन्होंने लिखा। लेकिन उसके बाद कोपरनिकस के आइडियाज़ पे उनके ऊपर इन्होंने ज़्यादा काम नहीं किया, लोग इनके पास आते थे, मिलते थे। देखिए चर्च ने भी जाके ढाई सौ, तीन सौ पचास साल बाद इनकी मृत्यु के बाद ये कहा है, लगभग उन्नीस सौ बानवे में कहा था शायद, उन्नीस सौ बानवे में ये कहा था कि जो जिस तरीके से गैलीलियो को ट्रीट किया चर्च ने, वो चर्च से कहीं ना कहीं गलती हुई। आज कोपरनिकस और गैलीलियो के सिद्धांतों को सही माना जाता है, लेकिन चर्च ने जिस तरह से उनके साथ हार्श ट्रीटमेंट किया वो सही नहीं था। लेकिन ये तो बहुत लेट कहा। आठ जनवरी 1642 को 77 साल की एज में गैलीलियो का देहांत हो चुका था, उनकी डेथ हो चुकी थी। इसी साल 1642 में जन्म होता है एक और महान वैज्ञानिक आइजक न्यूटन का। कुछ लोग कहते हैं कि आइजक न्यूटन जो थे वो जो हैं गैलीलियो के ही अवतार थे, गैलीलियो ने पुनर्जन्म लिया था, कुछ इस तरीके से लोग उनको रिप्रेजेंट करते हैं। तो दोनों ही महान वैज्ञानिकों के लिए सम्मान के लिए ही ऐसा कहा जाता है, बाकी ये सब चीज़ें तो आप जानते हैं कुछ होता नहीं है। तो उसके बाद ये हार्ट डिजीज़ से इस तरह से परेशान थे। उस समय लास्ट समय में एक फीवर आया और इनकी 77 साल की एज में डेथ हो गई। बहत्तर साल की एज में थे तब से इनको दिखना बंद हो चुका था, इनकी आँखों की रोशनी चली गई थी, क्योंकि काफ़ी समय लंबे समय तक इन्होंने टेलीस्कोप को, सूरज का इनका अध्ययन किया था, तो उसकी वजह से ये सब चीज़ें हुई। तो होपफुली आप Galileo Galilei के बारे में अब सब कुछ जान चुके होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.